Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. So friends, इस वीडियो में बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर ये बताइए कि जो jkssb का Junior Assistant के जो अभी सिलेक्शन लिस्ट आउट हुई है जिसमें 1500 प्लस वैकेंसीज थी, मैं एक एक कैटेगरी की यहाँ पे बात करूँगा, चाहे वो ओ एम हो, ओपन मेरिट हो, एस सी कैटेगरी हो, एस टी हो, ओ एस सी हो, कोई भी कैटेगरी होगी, हर एक डिस्ट्रिक्ट सॉरी हर एक कैटेगरी के कट ऑफ के बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में। इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। अगर आपने Junior Assistant का एग्ज़ाम दिया था, अगर आपका क्लियर हो गया है तभी भी आप ज़रूर देख लीजिए कि आपने कितना, अगर आप ओपन मेरिट में हो, अगर आप अपनी रिजर्व कैटेगरी में फॉल करते हो तो अपना ये स्टैंडर्ड ज़रूर देखिएगा। जिन बच्चों की सिलेक्शन नहीं हुई है वो भी इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए कि आपका कितने मार्क्स से आप पीछे रह चुके हो, तो कितनी आपको प्रिपरेशन अब अपकमिंग एग्जाम में करनी पड़ेगी। तो दोस्तों welcome to back our YouTube channel. तो अगर आपने अभी तक jk practice को सब्सक्राइब नहीं किया तो jk practice को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। ये आप स्टूडेंट की डिमांड पर वीडियो आई है कि डिटेल डिस्कशन चाहिए, कट ऑफ क्या होगा। बहुत सारे चैनल ये तो बता रहे हैं कि रिजल्ट आउट हो गया, बट कट ऑफ की कोई बात नहीं कर रहा। तो एक्चुअल कट ऑफ गया गया है उस चीज़ के बारे में हम एक डिटेल, मैंने पूरी चीज़ें अपनी डायरी पे नोट कर ली हैं, तो मैं पूरी आपके सामने डिस्कशन करूंगा, एक करके, एक एक डिस्ट्रिक्ट को करके, एक एक कैटेगरी को करके। टोटल आठ कैटेगरी हैं यहाँ पे आप देख सकते हो। तो टोटल वैकेंसीज जो है वो आपकी 1534 वैकेंसीज थी। हर एक कैटेगरी के कट ऑफ की बात करेंगे, क्या क्या चीज़ें क्या क्या हुई, ठीक है। हर एक टोटल वैकेंसी के बारे में भी बात करेंगे। टोटल वैकेंसीज तो आपको यहाँ पे दिख रही है। चलिए चलते हैं, तो बात करते हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे हम क्या बात करेंगे कि चीज़ों को डिस्कशन करेंगे कि कितना कट ऑफ कितना गया है, कितना नहीं गया है। सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करने जा रहा हूँ वो है कैटेगरी आपकी ओपन मेरिट, ठीक है। ओ एम कैटेगरी की जो टोटल वैकेंसीज थी वो थी आपकी 780। अब 780 में क्या हुआ है कि जो 709 पोस्ट थी जो कि ओपन मेरिट में आए, जितने भी आए, चाहे वो आपकी एस सी कैटेगरी हो, एस टी हो, ओ एस सी हो, ठीक है। ओपन मेरिट कैटेगरी की बात करूं तो इसमें जो कट ऑफ है, जो सबसे कम मतलब कि सिलेक्शन हुई है वो 72.5 वाले परसेंट, 50% की सिलेक्शन हुई है इस मार्क्स वाले की। तो यानी कि कह सकते हो कट ऑफ यही था 709। तो बाकी वैकेंसीज कहाँ गई 780 की? तो बाकी वैकेंसीज अगर मैं बात करूँ 710 से लेके 734 तक जो वैकेंसीज थी वो थी ओपन मेरिट में एच सी एच, ये क्या कैटेगरीज है ये आप सभी को पता ही होगा इनके बारे में, H C M, H C B. तो इनका जो टोटल कट ऑफ किया है वो इन इसके बीच का 24 अगर वैकेंसीज की बात करूं वो 56.24 जो एक मिनिमम सिलेक्शन नंबर पे थे, इससे अबव भी है इनके, ऐसी बात नहीं है, जो एक मिनिमम कट ऑफ की बात करूं। उसके बाद करूं कि ओपन मेरिट में अगर जो 734 से लेके आगे नंबर थे 764 में, उसमें थे आपके ओपन मेरिट में एक्स सर्विस मैन, जिनका जो total cut down cut off गया वो 27.18 मार्क्स का कट ऑफ देखने को मिला, ये आप देख सकते हो। बाकी की जो वैकेंसीज है कितनी आपकी इसमें से पेंडिंग रही है वो 6 और आपकी आ, और दस, यानी कि सिक्सटीन वैकेंसीज का अभी वहाँ पे शो नहीं किया। अभी इनको क्यों शो नहीं किया है, ये Jkssb हो सकता है अगर सेकंड कोई लिस्ट आती है तो उसमें इनको मेंशन कर दिया जाएगा। अब ऐसा भी है जो बच्चे यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं, कुछ बच्चे डिपार्टमेंट को ज्वाइन नहीं करेंगे, हो सकता है उसके बाद जो सेक, सेक, सेकंड जो लिस्ट है वो भी आउट हो सकती है। अब बात करेंगे हम एस सी कैटेगरी की। एस सी कैटेगरी में टोटल वैकेंसीज की अगर मैं बात करूँ तो वो वन सेवेंटी एट थी। वन सेवेंटी एट में क्या हुआ कि वन सिक्सटी नाइन जो वैकेंसीज थी जिसमें एक्चुअल कट ऑफ फेस करने को मिला वो मिला sixty one point four zero का कट ऑफ। ये इस नंबर वाले सिलेक्शन लिस्ट में बच्चे हो चुके हैं। तो डाउन सबसे पहले लास्ट कैंडिडेट था वो इसी पे था, और जो वन सेवेंटी परसेंट है जो वो किसी उसकी क्लैरिफिकेशन रुकी हुई है अभी। वन सेवेंटी वन से लेके वन सेवेंटी सिक्स जो थे वो एक्स सर्विस मैन थे। डाउन कट ऑफ की बात करूँ तो फोर्टी फोर वाला पर्सन भी सिलेक्ट था एक्स सर्विस मैन में, ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट कैटेगरी की बात करें एस टी कैटेगरी की। एस टी कैटेगरी का जो टोटल वैकेंसी थी वो वन ट्वेंटी थ्री थी, और उसमें क्या था कि वन ट्वेंटी टू जो पोस्ट थी वो उनका कट ऑफ अगर मैं बात करूँ fifty point sixty two percent, ये किस में से नंबर है, हंड्रेड में से मार्क्स है दिए जा रहे हैं, ठीक है जी। वन ट्वेंटी थ्री नंबर पे जो पोस्ट थी वो थी एक्स सर्विस मैन की, उसका अगर कट ऑफ की बात करूँ तो forty four point one three उसका कट ऑफ माना गया है, मतलब कि इस नंबर वाला बंदा सिलेक्ट है। उसके बाद करूँ तो ओ एस सी कैटेगरी जो फोर्थ नंबर पे आती है, टोटल पोस्ट थी थर्टी फाइव, और जिसमें से अगर मैं उनका कट ऑफ की बात करूँ तो पैंतीस तक की, पैंतीस तक की अगर बात करूँ टोटल तो थर्टी सेवन पोस्ट थी, ठीक है। थर्टी फाइव जो थर्टी सेवन पोस्ट थी, थर्टी फाइव जो पोस्ट है उनका जो कट ऑफ है वो sixty eight point two eight गया है रिजर्व कैटेगरी का। और जो थर्टी सिक्स से थर्टी सेवन ये दो वैकेंसीज थी जो कि एच सी एल में, H C H S C L में आती है, जो उनका cut off fifty eight point seven six का। इनके बारे में अगर आप नहीं है तो आप इनके बारे में ही सोचो, ठीक है। जो ओ एस सी कैटेगरी का कट ऑफ है वो sixty eight point two eight गया है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ एक्चुअल लाइन कंट्रोल की, A L C I B की अगर मैं बात करूँ, टोटल वैकेंसी जो थी एल एस सी की फोर्टी एट थी दोस्तों, रिजर्व कैटेगरी इनकी। तो फोर्टी जो फोर्टी फाइव तक जो इनकी कट ऑफ था वो सिक्सटी सेवन पॉइंट फोर था, और जो फोर्टी सिक्स और फोर्टी एट से लेके दो तीन वैकेंसीज थी जो एक्स सर्विस में आती थी, जिनकी थर्टी टू पॉइंट सिक्स इनका मेरिट गया है टोटल। दो पोस्ट थी, तो एक पोस्ट इनमें से थी वो एच सी एल की थी, ए एल सी की, तो सिक्सटी सेवन पॉइंट वन सेवन उसका मेरिट किया, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट जो आती है आर बी ए कैटेगरी, तो सबसे पता है आपको इसकी रिजर्वेशन बहुत ज़्यादा है, तो टू ट्वेंटी इसकी टोटल वैकेंसी थी, टू ट्वेंटी इसकी टोटल वैकेंसी थी, टू हंड्रेड नाइन की जो कट ऑफ इनका है वो सिक्सटी सिक्स पॉइंट ज़ीरो एट था, और टू टेन से लेके ऑनवर्ड्स जो भी थी आ, उसमें कुछ पोस्ट हैं वेट, हाँ, उसमें 36.8 जो कि ई एस एम यानी कि एक्स सर्विस मैन का जो कि आर बी ए से बिलोंग करते थे उनका गया है। एच सी बी के कुछ पर्सन हैं यहाँ पे, वो 47.69 है, इनका ये कट ऑफ है, ठीक है। उसके बाद अगर करूँ पी पी एस पी यानी कि पहाड़ी स्पीकिंग पीपल, तो उनकी टोटल वैकेंसी की अगर मैं बात करूँ तो वो टोटल थे 42 और 42 थे नहीं 45 थे, तो 42 तक जो कट ऑफ गया इनका वो 63.38 गया है। जो H C B, H C H, S C B उनका गया 35.75। तो टोटल इनकी वैकेंसी पूरी होगी। सात कैटेगरी डिस्कशन कर लिए आपने, हर एक कैटेगरी के बारे में सुना होगा। बात करते हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की, तो टोटल वैकेंसी थी इसमें 103 थी और जिसमें आपका 103 में अगर बात करूँ तो 64.35 ये कट ऑफ गया है। तो अगर मैं बात करूँ कि ओपन मेरिट में जो टॉप करने वाले हैं वो मान सकते हो कि 89 पॉइंट समथिंग कुछ पॉइंट है, तो 90 रखो, यानी कि 100 में से ये वाला टॉपर पर्सन था। तो देखा Junior Assistant का जो रिटन एग्जाम था वो ईजी था, क्यों? क्योंकि वो एग्ज़ाम टू फेसेस में था, इसीलिए कंपटीशन इसमें बहुत ही ज़्यादा कम था। अब अगर आप आपका एग्ज़ाम किसी भी तरीके से क्लियर नहीं हुआ है, किसी भी वजह से क्लियर नहीं हुआ है, आपको डिसअपॉइंटेड होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका बी एल डब्ल्यू का एग्ज़ाम बहुत बड़ा जो एग्ज़ाम है अभी बाकी है, क्योंकि ये भी हंड्रेड मार्क्स का है। तो इसमें आप अपना टारगेट अभी से फिक्स कर सकते हो कि मुझे कितना करना है। हर एक टॉपिक को अच्छे से रिवाइज़ करो, हर मॉक टेस्ट लगाओ जहाँ से भी मिलते हैं आपको। हमने भी आपको जीके सेक्शनल के मॉक टेस्ट प्रोवाइड किए गए हैं, तो हम ट्राई करेंगे बाकी के भी सेक्शन टेस्ट आपको jkpsi के एग्ज़ाम पे उन पे काम करना शुरू कर दे, ताकि आपको उन चीज़ों के बारे में नॉलेज हो जाए, एक प्रैक्टिस बन जाए। बार बार उन टेस्ट को दीजिएगा। आपका एक क्वेश्चन को पढ़ना, एक क्वेश्चन पे टाइम करना और उस पर कम से कम टाइम में उसको सॉल्व करना का एक आपकी हैबिट क्रिएट हो जाएगी, जिसके दौरान आप एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हो। बहुत सारी ऐसी टेक्निक्स होती हैं, बहुत सारी ऐसी स्ट्रेटजीज़ हैं जिनको फॉलो करके आप अपना कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो। तो ये आप चीज़ें आप पे डिपेंड करती हैं कि आप कितना इन चीज़ों को अपने करीब लाते हो। तो टोटल कैटेगरी की अगर बात करूँ तो एट कैटेगरी हमने डिस्कशन की, जिसमें आपकी पंद्रह सौ प्लस वैकेंसीज थी, जिनके बारे में हमने देखा कि उनका कट ऑफ किया गया। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। अगर आपका एग्ज़ाम क्लियर हो गया तो आपको कंग्रेचुलेशन, नहीं हुआ है तो हम आपके साथ हैं, वो jk practice के साथ हैं, हम आपको इसी तरह से चीज़ें प्रोवाइड करते रहेंगे। jkpsi में भी अब जो रिटन एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे बच्चे वो सेवेंटी टू हंड्रेड होंगे। क्यों? क्योंकि कुछ ऐसे बच्चे थे जो Junior Assistant में सेलेक्ट हो चुके हैं। अब आपको लगता है कि वो सेवेंटी टू हंड्रेड, ये तो एग्ज़ाम तो उन्होंने देना ही देना है, बट वो फिजिकल में जाएंगे नहीं जाएंगे क्या पता, अगर वो जाएंगे तो उनकी सिलेक्शन आएगी तो उससे कट ऑफ डाउन भी जा सकता है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि Junior Assistant की जो बच्चों की सिलेक्शन हो चुकी है वो jkpsi का एग्ज़ाम नहीं, जो इंटरेस्टिंग कैंडिडेट होंगे जिनका मेन मुद्दा होगा कि हमें एस आई में जाना है तो वो इस एग्ज़ाम को भी देंगे। कुछ बच्चे होंगे जो Junior Assistant के, यानी कि पंद्रह सौ में से कुछ ऐसे बच्चे भी होंगे, हो सकता है फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट बच्चे हों जो इस एग्ज़ाम जिस इस एग्ज़ाम की भी तैयारी कर रहे थे। हो सकता है कि कुछ ऐसे बच्चे हों जो इस एग्ज़ाम इस एग्ज़ाम को नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि उनको Junior Assistant अच्छी, ये बहुत अच्छी पोस्ट है, मैं आपको बता दूं लेवल फाइव भी की पोस्ट बन जाएगी विद जल्द ही। तो फॉर अच्छी खासी पेमेंट भी है इसमें। जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट में है तो उनके तो चार चांद लग जाएंगे, क्योंकि इनकी बहुत ही ज़्यादा, इनको अपनी अर्निंग भी वो करने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इनका डेली का सिस्टम क्रिएट हो जाता है। तो ये आपको सभी को पता होगा। तो कंग्रेचुलेशन हर एक डिपार्टमेंट वाले को, कंग्रेचुलेशन जहाँ पे भी आपकी सिलेक्शन हुई है, मस्त रहो, अपनी फैमिली के साथ रहो। So okay guys, bye bye and take care.